हेलो स्टूडेंट, प्यारे बच्चों, आज हम लोग अनुपात समानुपात की अनुपात समानुपात की दूसरी एक्सरसाइज के बारे में डिस्कस करेंगे। Second exercise, okay, exercise number दो। दो क्या मान ले, दो मान लो, या जो भी थी, अगर कल ए था तो आज क्या है, एक्सरसाइज बी हो जाएगी। ओके, बस इतना ध्यान देना है। एक्सरसाइज बी, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, कुछ पॉइंट्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि अगर तो जो पॉइंट्स मैं लिख रहा हूं उन पॉइंट्स को आप लोग जो है नोट डाउन करते रहिएगा। मान लेते हैं कि अगर कोई भी दो संख्याएं दी हुई हैं, एक दी हुई है, एक ए दिया हुआ है और एक क्या दिया हुआ, बी दिया है। ओके, ए है या बी है, या ऐसे मान लेते हैं जैसा कि मैं मैंने जो है अरेंज किया हुआ है, एक बी है और एक सी है, ये दो नंबर्स हैं। और अगर ये दो नंबर्स हैं तो इन नंबर्स का जो है प्रथम अनुपाती जो होगा, या इसको बोल सकते हैं प्रथम समानुपाती भी बोल सकते हैं, प्रथम समानुपाती। ओके, इन संख्याओं का प्रथम समानुपाती क्या होगा, तो जो प्रथम समानुपाती कहने मतलब ये है कि ए की वैल्यू। ओके, तो यहाँ पे बी और सी दिया हुआ है, तो यहाँ पे क्या मान लेंगे, अगर ए है और फिर उसके बाद ये इसके साथ बी हो जाएगा, और तो इसको समानुपाती लाने के लिए यहाँ पर भी बी होना चाहिए, ये क्या होना चाहिए, तब यहाँ पे सी होगा, यानी कि ये एकदम लास्ट में होगा, हमें प्रथम निकालना है, तो ये हमने यहाँ पे लिख दिया और उसके बाद ये है लास्ट में लिख दिया, तो बची हुई कौन से नंबर्स है, इसको हम लोग रिपीट करेंगे तो ये क्या हो जाएगी, ये रिपीट हो जाएगी। तो हमेशा जब दो नंबर्स दी हुई होंगी उनका जो है प्रथम समानुपाती ए निकालना है, इसको हम लोग ऐसे अरेंज करेंगे। तो अब इसमें हमें ए की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो यहाँ से इसको ऐसे लिख सकते हैं, यहाँ से इसको ऐसे लिख सकते हैं। तो इम्प्लाइज that जो ए की जो ओवरऑल वैल्यू फाइनली होगी, इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, बी स्क्वायर अपॉन सी हो जाएगा। ओके, तो इतना याद रखना। कहने मतलब ये है अगर प्रथम समानुपाती की बात करता है तो यहाँ पे ये हो जाएगा। अब इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, मध्यानुपाती की बात करते हैं। अगर कोई भी दो संख्याएं दी हुई हैं, क्या दी हुई है, एक संख्या ए दी हुई है, एक संख्या बी, तो कुछ भी लिख सकते हैं, इस तरीके से संख्याएं दी हुई है इनका मध्य। अब वहां पे ए हमने इसलिए नहीं लिखा था क्योंकि वहां पे प्रथम यानी समानुपात पूछ रहा था, यहाँ पे क्या कह रहा है, मध्यानुपाती निकालना है, यानी कि यहाँ पे क्या निकालना है, मध्यानुपाती।
पाती, ओके, मध्यानुपाती। तो मध्यानुपाती के लिए हमको बीच में कौन सा आएगा, बी आएगा, ओके, कौन सा आएगा, बी आएगा। तो यहाँ पे ये पहला है, ये आखिरी है, तो क्या है, हमें बी निकालना है, तो यहाँ से ये हो जाएगा समानुपात, ये इस तरीके से, ओके। तो कहने मतलब ये मध्यानुपाती हो गया है। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, तो यहाँ पे इसको हम लोग लिख सकते हैं, हमें बी की वैल्यू फाइंड आउट करना है, तो यहाँ से ये ए अपान बी हो जाएगा, यहाँ से बी अपान सी हो जाएगा, तो बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी आएगी, यहाँ से आ जाएगी ए सी, और जो बी की जो वैल्यू होगी अगर चाहे तो यहाँ से इसको निकाल सकते हैं root A C. Okay friends, okay प्यारे बच्चों, तो यहाँ से ये हो गया मध्यानुपाती। अब इसके बाद अगर हम लोग जो है तृतीय अनुपाती की बात करें तो तृतीय अनुपाती की वैल्यू क्या होगी, तृतीय अनुपाती मतलब है सी की वैल्यू फाइंड आउट करना। तो अगर कोई भी दो नंबर्स दी हुई हैं, इनका हमें तृतीय अनुपाती निकालना, क्या निकालना है, तृतीय, तृतीय अनुपाती, ओके, तृतीय अनुपाती। तृतीय अनुपाती मतलब जो है तीसरा, यानी कि कौन सा है, सी की वैल्यू निकालना। तो तृतीय अनुपाती को यानी ये क्या है, पहला है, और ये क्या है, आ, ये पहला है और ये क्या है, दूसरा है। तो हमेशा याद रखना जो लास्ट में होगा उसको रिपीट नहीं करते हैं। तो यहाँ से ये इसके साथ आ जाएगा और यहाँ से इसके साथ आ जाएगा, ये हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, तृतीय अनुपाती इसके साथ लिख देंगे। तो यहाँ से ए अनुपात B is equal to B अनुपात सी, तो ये कितना हो जाएगा, यहाँ से सी की वैल्यू अगर हम लोग निकालेंगे तो सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बी स्क्वायर अपान ए आ जाएगा। इस तरीके से निकाल सकते हैं। ओके, तो हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और जहां पर भी कोई प्रॉब्लम होगी देखते हैं कैसा होगा। एक और देख लेते हैं कि जो है चतुर्थ समानुपाती क्या होगा। अगर चतुर्थ अनुपात समानुपाती की बात करते हैं तो वहां पे हमें डी की वैल्यू फाइंड आउट करना है। कहने मतलब ये है अगर वहां पे तीन दिए हुए हैं, जैसे कि इस तरीके से मैं बात कर रहा हूं, तीन दिए ही होंगे, ओके, तो इसमें क्या कर सकते हैं, ये हो जाएगा ए अनुपात बी और समानुपात यहाँ पे सी, और ये क्या हो जाएगा डी। ओके, तो यहाँ से यानी इसी की वैल्यू निकालनी है, हमेशा तीन ही दिए हुए होंगे, तो यहाँ से जो डी की जो वैल्यू निकलेगी वो क्या हो जाएगी, बी क्रॉस सी यानी बी सी, और अपान में ये हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, ये चतुर्थ समानुपाती होगा, चतुर्थ समानुपाती या चतुर्थ अनुपाती। ओके प्यारे बच्चों, तो इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं। तृतीय हो गया, तृतीय समानुपाती में क्या हो जाएगा, जो भी दिए हुए होंगे उनका मल्टीप्लाई कर देंगे। अगर तीन वैल्यू दी हुई है, अगर तीन वैल्यू नहीं दी हुई है तो हम लोग जैसा था वैसा ही करेंगे। क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। अगर किसी भी क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप लोग जो है उसे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर यहाँ पे कह रहा है कि चार है और उसके बाद क्या है, चौसठ चौवन दिया है, चार है चौवन है, पहली एक्सरसाइज का आप लोगों क्वेश्चन है, एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे मध्यानुपाती की बात कर रहा है, क्या कर रहा है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, मध्यानुपाती की बात कर रहा है। तो मध्यानुपाती में हम लोगों ने क्या किया कि ये दोनों जो दिए हुए इनका रूट के अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे। कहने मतलब ये है कि <clears throat> छह अनुपात मध्यानुपाती निकालना है तो बी और उसके बाद अनुपात और ये समानुपात का निशान, यहाँ पे समानुपात का निशान, इसको क्या कर देंगे बी अनुपात यहाँ पे चौवन। ओके, तो यहाँ से अगर जैसे हम लोगों ने डायरेक्ट निकाला हुआ था इसको कितना लिख सकते हैं, छह अपान बी लिख सकते हैं, इसको अपन बी अपान चौवन लिख सकते हैं, इसका इससे मल्टीप्लाई कर देते हैं तो यहाँ से जो बी स्क्वायर की जो वैल्यू आएगी कितनी हो जाएगी, चौवन इंटू छह। ओके, तो यहाँ से अगर इसको लिखेंगे तो कितना हो जाएगा, ना छह का चौवन, और ये ऑलरेडी छह है ही, ये बी स्क्वायर। तो यहाँ से जो बी की वैल्यू होगी बी स्क्वायर कितना आ जाएगा, आ, अगर बी की वैल्यू निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, रूट के अंदर नौ छह गुणे छह, तो इसका नौ का यहाँ पे तीन आ जाएगा, इसका छह आ जाएगा, कितना आ जाएगा, अठारह आ जाएगा। तो डायरेक्ट यहाँ से भी वैल्यू निकाल सकते थे। ओके, यहाँ से भी हम लोग डायरेक्ट वैल्यू निकाल सकते थे। ये सब लिखने के जैसा कि मैंने वहां पे बताया था, मध्यानुपाती में क्या है, बी की वैल्यू निकालना है तो ये ए है, ये क्या है, सी है, तो कितना हो जाएगा, हमने बताया था रूट के अंदर ए सी हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर देंगे आंसर आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे कह रहा है कि बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, पांच अनुपात पांच समानुपात एक्स अनुपात फोर्टी फाइव ये दिया है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, पांच बटे पांच कर देंगे, यहाँ पे एक्स बटे फोर्टी फाइव कर देंगे, तो पांच से पांच कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ से एक्स की जो वैल्यू होगी फ्रेंड्स कितनी आ जाएगी, यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग सुधार लीजिएगा, यहाँ पे जो लिखा हुआ है वो क्या है, पांच अनुपात पंद्रह है। ओके, कितना है, पांच अनुपात पंद्रह, यहाँ पे समानुपात का निशान यक्स अनुपात पैंतालीस, इसको आप लोग बुक में सुधार लीजिएगा। तो यहाँ पे इसको कितना लिख सकते हैं, पांच बटे पंद्रह is equal to x upon पैंतालीस, तो कितना आ जाएगा, पांच तेई पंद्रह। ओके, इसको काटेंगे तो पंद्रह तेई पैंतालीस, तो यहाँ से पंद्रह आ जाएगा, तो x की जो वैल्यू आएगी वो पंद्रह आ जाएगी। इतना ध्यान दीजिए, कहीं कहीं पे जो है मिसप्रिंटिंग हो जाती है तो उसे आप लोग सुधार सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर तीन, सोलह और चालीस, सोलह और चालीस ये दो नंबर दिए हैं, इनका तृतीय अनुपात निकालना है। तृतीय अनुपाती ओके, तो तृतीय अनुपाती में क्या करेंगे, जैसा कि हम लोगों ने बात किया हुआ था, अगर तृतीय मतलब है कि यहाँ पे ये क्या है, ये ए है और ये क्या है, बी है, हमें सी निकालना है। तो तृतीय अनुपाती आप जो है रिकॉल करना, तो वहाँ से मैंने सी is equal to निकाला हुआ था, कितना निकाला था, बी स्क्वायर अपॉन ए। तो यहाँ पे बी की वैल्यू कितनी है, चालीस है, तो चालीस इंटू चालीस, ओके, और अपान में, अपान में ए हो जाएगा, ए कितना है, सोलह है, ए क्या है, सोलह है। तो यहाँ से क्या करेंगे, ए की वैल्यू रखेंगे सोलह, चालीस इंटू चालीस काट देंगे तो कितना आ जाएगा, सी की वैल्यू हंड्रेड आ जाएगा। ओके प्यारे बच्चों, तो इसको इस तरीके से हम लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर जो फोर दिया हुआ है, question number four, question number four का जो ए वाला पार्ट है, मैं ए बताऊँगा, बी वाला आप लोग सॉल्व करेंगे। तो ए में कितना लिखा है, पंद्रह अनुपात आठ समानुपात छह अनुपात एक्स। यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालना है, तो पंद्रह बटे आठ कर देंगे और छह बटे एक्स कर देंगे। तो यहाँ से इसको काटेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन दूनी छह और तीन पच्चीस पंद्रह। और यहाँ से अगर हम लोग x को इधर ले आते हैं तो यहाँ से कितना हो जाएगा, आठ दूना सोलह और बटे पांच। तो यहाँ से इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, पांच से तेई पंद्रह और पांच दूनी दस, ये x का मान हो जाएगा। इसको आप लोग देख सकते हैं। दूसरे वाले क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। ओके, अब इसके बाद आते हैं पांच का फर्स्ट पार्ट। पांच का जो फर्स्ट पार्ट कह रहा है, यहाँ पे चतुर्थ अनुपाती निकालना है। क्या है, तीन दिया हुआ है, छह दिया हुआ है और फोर पॉइंट फाइव दिया है। ओके, तो इसका मतलब ये है हमें चतुर्थ अनुपाती निकालना है। तो यहाँ से क्या है, अगर ये ए है और ये बी है और ये सी है, ओके, तो क्या हो जाएगा, ए अनुपात बी समानुपात सी अनुपात डी, इस तरीके से हो जाएगा। तो यहाँ से जो चतुर्थ अनुपाती के लिए जो डी की वैल्यू होगी वो क्या हो जाएगी, बी इंटू सी, कितना हो जाएगा, B C upon A. Okay, तो यहाँ से वैल्यू बस रख देंगे, आंसर आ जाएगा। तो बी की वैल्यू कितनी दी है, छह दी है, सी की वैल्यू कितनी दी है, फोर पॉइंट फाइव दी है, और ए की वैल्यू कितनी दी है, तीन दी है। तीन दूनी छह और पैंतालीस दूना नब्बे, यानी डी की जो, जो चतुर्थ अनुपाती होगा वो कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा। तो कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा। इसका जो सेकेंड पार्ट है आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है आप लोग ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में कह रहा है कि सिक्स, ओके, सिक्स में कह रहा है कि वन पॉइंट टू और वन पॉइंट एट, क्या है, वन पॉइंट टू और वन पॉइंट एट, इसमें कह रहा है तृतीय अनुपाती निकालना है। क्या निकालना प्यारे बच्चों, तृतीय अनुपाती।
तृतीय अनुपाती। इसको आप लोग देख सकते हैं जो मैंने लिखा है तृतीय अनुपाती। अब यहाँ पे क्या है, तृतीय अनुपाती मतलब ये है कि ए, हमें सी की वैल्यू निकालनी है, ये ए है और ये क्या है, बी है। ओके, क्या है, ये ए है और ये बी है। तो यहाँ से जो तृतीय अनुपाती की वैल्यू जो अभी मैंने बताया था, जो तृतीय अनुपाती सी की जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, बी स्क्वायर अपान ए आएगी। ओके, क्या आएगी, बी स्क्वायर अपान ए आएगी। तो यहाँ से इस तरीके से आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, जैसा मैंने बताया उस तरीके से जो है आप लोग याद कर लीजिए इन सब चीजों को। तृतीय अनुपाती में क्या होगा समझ करके, जैसा मैंने अभी स्टार्टिंग में जो है क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले जो मैंने एक्सप्लेन किया था उसी के अकॉर्डिंग सारे क्वेश्चन लग रहे हैं। तो यहाँ से अगर बी की वैल्यू देखा जाए कितना है, 1.8 point eight into one point eight, okay, और ए की वैल्यू कितनी दी है, 12 दी है। तो यहाँ से इससे दशमलव हटाएँगे तो यहाँ छह दूनी बारह और छह त्रिक अठारह और दो नौ अठारह दशमलव नौ, तो इसका कितना हो जाएगा नत्रुक सत्ताईस, दो दशमलव सात आएगी वैल्यू तृतीय अनुपाती की। बिल्कुल जस्ट लाइक पहले वाला भी आप लोग इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, दूसरा वाला सॉरी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है इसका मैं सेवन क्वेश्चन नंबर बताने जा रहा हूं, आप लोग जो है उस, उसका जो है सिक्स का सेकंड पार्ट सॉल्व कर सकते हैं। अब यहाँ पे कह रहा है इसका मध्यानुपाती बताना है कितना, तो मैं जो है दूसरा बता रहा हूं, पहला आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। एक बटे बारह और उसके बाद लिखा हुआ है एक बटे पचहत्तर, इसका क्या करना है, मध्यानुपाती निकालना है, मध्यानुपाती। ओके, जो मध्यानुपाती का जो मैंने फार्मूला बताया, अब यहाँ पे क्या है, मध्यानुपाती है, अगर ये ए है ये सी है तो हमें बी निकालना है, तो मध्यानुपाती बी की जो वैल्यू होगी क्या होगी, रूट ए सी होगी। ओके, तो ए की वैल्यू कितनी, बड़ा सा रूट लगाएँगे, ए की वैल्यू कितनी दी है एक बटे बारह और सी की वैल्यू दी कितनी दी है एक बटे पचहत्तर। तो इनको अगर हम लोग फैक्टराइज कर लें, इसको पंद्रह पच्चीस पचहत्तर कर दें, इसको तीन चौक बारह कर दें, या गुणा ही कर देते हैं, तो गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक बटे कितना हो जाएगा बारह पंचे साठ और कितना हो जाएगा बारह सती चौरासी और चौरासी और छह नब्बे, एक बटे नौ सौ। तो एक बटे नौ सौ कितना आ जाएगा, एक बटे नौ का तीन हो जाएगा और सौ का कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। तो आंसर कितना आएगा, एक बटे तीस आ जाएगा मध्यानुपाती। ओके, आगे बढ़ते हैं। इस तरीके से फर्स्ट पार्ट भी आप लोग कर सकते हैं। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं, कह रहा है आठवें नंबर में फ्रेंड्स ये कह रहा है कि दस और साठ और एक सौ पचास और एक और ये क्या लिखा है, पच्चीस लिखा है। अब कह रहा है ये समानुपात में है कि नहीं, समानुपात में तभी होंगे जब इनके अनुपात बराबर होंगे। इन दोनों का अनुपात ले लें, इसको लिख सकते हैं दस अनुपात साठ ले लेते हैं और इसको लिख, लिख लेते हैं कितना, एक सौ पचास अनुपात पच्चीस ले लेते हैं। ओके, अब इसको कितना लिख सकते हैं, दस बटे साठ, इसको कितना लिख सकते हैं, एक सौ पचास बटे पच्चीस ले लेते हैं। अब इसको अगर काटें तो पच्चीस छह का डेढ़ सौ, ये कितना हो जाएगा, दस छह का साठ।
छह आ रहा है, एक बटे छह, इसलिए अनुपात में नहीं होगा, क्योंकि इसकी वैल्यू एक बटे छह आ रही है और इसकी वैल्यू छह आ रही, तो ये दोनों बराबर नहीं है। अगर बराबर होते तो अनुपात में होता, इसलिए क्या हो जाएगा आंसर इसका नो। अब आगे वाला क्वेश्चन भी मैं वेरीफाई करके देख लेता हूं। अब आठवें का जो सेकेंड पार्ट है वहां पे कह रहा है कितना, बीस, ये कह रहा है बावन और ये कह रहा है पैंतीस और ये कह रहा है नाइन्टी वन। ओके, तो यहां से इनको ले लेते हैं, इनको ले लेते हैं, अनुपात में लिखेंगे तो बीस अनुपात ये बावन हो जाएगा, इसको लिख सकते हैं पैंतीस अनुपात इक्यानवे, इसको लिखेंगे तो बीस बटे कितना बावन कर दें और इसको ले लेते हैं तो पैंतीस बटे इक्यानवे। ओके, इसको अगर हम लोग काटें तो सात से अगर इसको अगर हम लोग काटें, इसको कितने से काट सकते हैं, इसको हमने काटा, इसको चार से काटा, चार पंचे बीस, तेरह चौको बावन, इसको मैंने काटा सात से, सात पन्ना पैंतीस और तेरह सती इक्यानवे। तो यहां से ये आया पांच बटे तेरह, इधर भी आया कितना पांच बटे तेरह। तो यहां से क्या है, ये दोनों वैल्यू बराबर हैं, इसलिए ये जो राशियां दी हुई हैं, ये जो राशियां दी हुई हैं क्या है, ये अनुपात में दी हुई हैं, यानी बीस, बावन, पैंतीस, इक्यानवे, ये क्या है अनुपात में, सॉरी समानुपात में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, इस तरीके से जो बचा पहला वाला क्वेश्चन भी दिखा निकाल सकते हैं। अब यहाँ पे ये कह रहा है कि कुछ राशियां हैं, आठ है, बारह है, चौबीस है और यक्स है। ओके, ये जो राशियां, ये क्वेश्चन नंबर है नाइन, ये क्वेश्चन नंबर है नाइन। ये जो जितनी भी राशियां हैं ये क्या है, ये सम, अगर ये समानुपात में है, कह रहा है कि अगर इफ अगर ये समानुपाती हैं तो यक्स की वैल्यू फाइंड आउट करो। क्या है, एक्स की वैल्यू निकालना है। तो इसको क्या करेंगे, आठ अनुपात बारह समानुपात चौबीस अनुपात एक्स। तो इसको कितना ले सकते हैं, आठ बटे बारह चौबीस बटे एक्स। तो यहां से आठ एक कम आठ, आठ त्रिक चौबीस, तो यहां से जो x की वैल्यू होगी बारह तीन छत्तीस आ जाएगी। कितनी आ जाएगी प्यारे बच्चों, छत्तीस आ जाएगी। इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। इस तरीके से दूसरा वाला क्वेश्चन भी निकाल सकते हैं। दूसरे वाले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, बीस यक्स पांच दो, तो कितना ले सकते हैं, बीस अनुपात एक्स और समानुपात पांच अनुपात दो। तो यहां से इसको कितना ले सकते हैं, बीस बटे एक्स बराबर पांच बटे दो, मल्टीप्लाई हो जाएगा इसका। अगर चाहें तो पांच एकम पांच, पांच चौको बीस, तो x बराबर कितना आ जाएगा, चार दूनी आठ, ये हो जाएगा आंसर। ओके, आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पे लिखा हुआ है कि <clears throat> दसवें क्वेश्चन में कह रहा है कि दस कामा पचपन, दस कामा पचपन कामा छाछठ का द्वितीय अनुपाती, ओके, का द्वितीय अनुपाती, इतनी संख्याएँ दी हुई हैं, इनका द्वितीय अनुपाती, द्वितीय अनुपाती। अब यहाँ पे कह रहा है द्वितीय अनुपाती, तो यहाँ पे क्या है, ये प्रथम होगा, ये क्या है, द्वितीय निकालना है, तो यहाँ से इसको गायब कर देंगे तो यहाँ से कितना आ जाएगा, एक एक्स हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तृतीय, ये हो जाएगा चतुर्थी, यानी प्रथमा दिया हुआ है प्रथम अनुपाती, द्वितीय निकालना है, एक्स हो गया, ये लास्ट के दोनों दिए हुए हैं। ओके, तो यहाँ से जब दिए हुए हो तीन तो ज्यादा आसानी होती है, और जब नहीं दिए हुए हो तो वहाँ पे एक को डबल करना पड़ता है। तो यहाँ कितना हो जाएगा, दस बटे एक्स बराबर पचपन बटे छाछठ, ग्यारह पची पचपन, ग्यारह छक्का छाछठ, तो इसको लिख सकते हैं दस बटे एक्स बराबर पांच बटे छह, पांच दूनी दस और छह दूनी बारह, एक्स इज इक्वल टू बारह आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पर आज के जो है क्वेश्चन, आज लेट भी हो गया है और दस क्वेश्चन है, और कल रिमेनिंग जो भी होंगे कोशिश करूँगा कि अगर मैं लेट तक पहुँच जाऊँगा घर तो दस क्वेश्चन जो है उनको भी मैं डाल दूँगा वहाँ पे, तो कंप्लीट हो जाएगा और परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और आप लोग वीडियोस को देख लिया कीजिएगा, कोई भी क्वेश्चन ना आए तो पूछ भी लिया कीजिएगा। सिंपल है क्वेश्चन, आज ही कंप्लीट हो जाते हैं, लेकिन जो है और थोड़ा सा प्रिपरेशन भी करनी है कल के जाने के लिए, तो आज बस इतना ही। और आप लोग ऐसे वीडियोस देखते रहिएगा, किसी भी क्वेश्चन प्रॉब्लम हो तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। ओके, और चैनल पे अगर नया है कोई भी कैंडिडेट तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, और अपने जितने भी कॉन्टैक्ट के जो DElEd के स्टूडेंट हैं उन तक जो है वीडियोस को शेयर करते रहिएगा, और जो ग्रुप का है चैनल, जो ग्रुप बना हुआ है उस ग्रुप का लिंक भी शेयर करते रहिएगा, सबको बताते रहिएगा। Okay, thank you, take care.